Hey, it's me Will Welcome back again to channel InventorCode. I hope you are doing great with your friends and family members. So let's talk about today's video. तो आज की वीडियो अपन डिस्कस करने वाले हैं कैसे अपने फ्लटर ऐप के अंदर इमेज पिकर को यूज में ले सकते हो, कैसे गैलरी से और कैमरे से इमेज को गेट कर सकते हैं और कैसे उसको डिस्प्ले करवा सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें, जिससे क्या होगा जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट।
अभी आप स्क्रीन में देख सकते हैं मैंने फ्लटर का एक ब्लैंक प्रोजेक्ट क्रिएट कर रखा है, उसमें मैंने कोई भी चेंजेस नहीं कर रखे। अब अपन को करना है इमेज पिकर पे वर्क करना है। उसके लिए सबसे पहले अपन को रिक्वायरमेंट होती है एक पैकेज की। तो इसके लिए अपन क्या करेंगे, सीधे ब्राउजर पे स्विच करेंगे। आपको सेम करना है। ब्राउजर पे स्विच करने के बाद यहाँ पे इमेज पिकर ये वाला एक अपनी डिपेंडेंसी होती है, एक पैकेज होता है जिसको अपन को एज ए डिपेंडेंसी अपने प्रोजेक्ट में ऐड करना होता है। तो आपको ये वाला पैकेज इंस्टॉलिंग सेक्शन में आना है, यहाँ से डिपेंडेंसी कॉपी करवा लेना है, ठीक है। और प्रोजेक्ट के अंदर आकर pub spec dot email file के अंदर आकर ये डिपेंडेंसी सेक्शन है, यहाँ पर dependency section, make sure dependencies इसके अंदर आकर इस पैकेज को ऐड करवा देना। मैंने ऑलरेडी ऐड करवाना है, फिर इसको सेव करवा देना है। और मेक श्योर एक बार आप ये वाली कमांड टर्मिनल के अंदर फायर कर लेना फ्लटर पब गेट, जिससे कि अपनी पैकेज जो अपन ने ऐड किया वो ऐड हो जाएगा, ठीक है। और मेक श्योर इसके बाद में ऐड होने के बाद में आपके पास ये जन, जनरेटेड प्लगइन ये फाइल बन जाएगी, ठीक है। अब इसके बाद में अपन को क्या करना है, अपनी स्क्रीन रेडी करनी है। तो मैं क्या करूँगा, लिब के अंदर आकर एक व्यूज़ के नाम से फोल्डर क्रिएट करूँगा, जिसके अंदर अपनी जो भी अपनी यूआई का पार्ट है अपन वो करते हैं। इसके बाद में एक फाइल क्रिएट करूँगा, इसके अंदर उसका मैं नाम रखूँगा इमेज पिकर डॉट डार्ट के नेम से रख दूंगा, ठीक है। और मैं भी इमेज पिकर स्क्रीन, आप पे डिपेंड करता है क्या रखना चाहते हो। और मेक श्योर इसके बाद में इस फाइल के अंदर अपन एक स्टेटफुल विजिट क्रिएट करेंगे। Make sure stateful widget create करना, क्योंकि जब भी अपन कैमरे से गैलरी से जो इमेज पिक करेंगे तो स्टेट को अपन को अपडेट करवाना पड़ेगा, क्योंकि यूआई को अपन को री रेंडर करना है। तो अपन यहाँ पे क्या करेंगे, इमेज पिकर स्क्रीन, ये मैंने स्टेटफुल विजिट क्रिएट करी। इसके बाद में जो एरर सारी इनको रिमूव करने के लिए अपन को इंपोर्ट करना पड़ता है मटेरियल डॉट डार्ट को। तो मैं क्या करूँगा, मटेरियल डॉट डार्ट को इंपोर्ट किया, ठीक है। इसके बाद में जो आगे का काम है वो मैंने आपको आपके लिए काफ़ी ईजी कर दिया है, क्योंकि मैंने जो सारी चीज़ें अपन को रिक्वायरमेंट थिंग्स है वो एक Notepad File में ऐड करके आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा है। It means कि आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में जाना है और वहाँ पे एक Notepad File का लिंक है, उसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद में जो स्टेप मैं फॉलो करने वाला हूँ सेम स्टेप फॉलो करना है, जिससे अपन क्या करेंगे, अपनी जो इमेज पिकर का वर्क है वो ईजिली कर पाएंगे और जल्दी कर पाएंगे, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, सीधे उसी फाइल में जाऊँगा, जस्ट आपको ये इमेज पिकर Bug Fix, ये मैंने इसको नाम क्यों दिया वो आपको इंट्रोडक्शन पता लग ही गया होगा, ठीक है। तो इमेज पिकर Bug Fix के नाम से एक Notepad File मिलेंगी, इसको ओपन करना है आपको। ओपन करने के बाद में इसको फुल स्क्रीन पे लेने के बाद में आप देख सकते हो इमेज पिकर यहाँ पे आना है। अपन ने यहाँ पे स्टेटफुल विजिट क्रिएट कर लिए। स्टेटफुल विजिट क्रिएट करने के बाद में अपन को सबसे पहले यूआई का वर्क करना है। तो जो यहाँ पर जो आप देख रहे हो इसको मैं फुल स्क्रीन पे लेता हूँ एक बार। जो एक कंटेनर है ना, इस कंटेनर को ऊपर रिटर्न नहीं करवा के अपन यहाँ पे रिटर्न करवाएंगे स्केफोल्ड को, ठीक है। स्केफोल्ड को रिटर्न करवा के मैं एक ऐप बार क्रिएट कर लेता हूँ, ऐप बार, ठीक है। जस्ट वेट, यहाँ पे एक टाइटल दे देता हूँ, टेक्स्ट, ठीक है, और उसका मैं नाम रख देता हूँ इमेज पिकर स्क्रीन। आप कुछ भी रख सकते हो, आप पे डिपेंड करता है आप क्या टाइटल देना चाहते हो, क्या चीज़ रखने चाहते हो। और यहाँ पे मैं एक कोमा लगाऊंगा जिससे कि अपना सारी चीज़ें फॉर्मेट अच्छे से हो जाए। और मैं कॉन्स्ट सॉरी और यहाँ पे मैं इसको सेंटर टाइटल ट्रू कर दूंगा जिससे कि अपना जो टाइटल वगैरह वो सेंटर में दिखाई देगा। अगर अपन एक बार इस स्क्रीन को रेंडर करवाए मेन डॉट डार्ट से, जो कि अभी आप एमुलेटर की स्क्रीन पे देख सकते हो, यहाँ पर यहाँ पे अभी ये स्क्रीन दिखाई दे रही है। अपन क्या करेंगे, अपन जो अपनी स्क्रीन बनाई ना इमेज पिकर स्क्रीन, इसको अपन रेंडर करवाएंगे कहाँ से, मेन डॉट डार्ट से। तो एक बार अपन करवा के देखते हैं बेसिकली अपन को क्या आउटपुट जनरेट होता है या क्या आउटपुट मिलता है। तो मैं इसको डिलीट करता हूँ और ये काफ़ी सिंपल चीज़ है, आपको बेसिकली कर लेनी है और जो फाइल आपको बेसिकली डाउनलोड कर लेनी है। और इसको मैं क्विक फिक्स करके इसको इंपोर्ट कर लेता हूँ और इसको मैं लाइक यहाँ पे कॉन्स डिफाइन कर देता हूँ जो अपन को रिक्वायर्ड होता है। अब मैं इसको सेव करता हूँ। देखो बेसिकली अपन को स्क्रीन में क्या दिखाया गया, इमेज पिकर स्क्रीन। अब ये ब्लैंक स्क्रीन है, कुछ भी नहीं किया अभी तक अपन ने इसमें, ठीक है। यहाँ पर अब यहाँ पे आने के बाद में जो अपना बॉडी वाला पार्ट है, <clears throat> बॉडी का सॉरी मैं ऐप बार से बाहर आऊँगा। ओके ओके, यहाँ पर अपन को सारा काम करना है। तो इसको करने के लिए काफ़ी इजी है सारी चीज़ें। पहले अपन जो अपन ने पैकेज इंपोर्ट किया था ना या डिपेंडेंसी ऐड की थी, उसकी रीडमी फाइल के अंदर आना है। काफ़ी इजी है सारी चीज़ें, इन्होंने बाकायदा अच्छे से डॉक दे रखे हैं। आईओएस के लिए आपको क्या क्या चीज़ें करनी पड़ती है आप यहाँ से रीड कर लेना। मैं बेसिकली मैंने नोटेड फाइल में सारी चीज़ें डाल भी रखी है, तो उसकी टेंशन नहीं लेना, सारी चीज़ वहाँ से देख लेना आप। यहाँ पे आना है और देखो यहाँ पे अगर आपको गैलरी से इमेज पिक करनी है तो आपको कुछ भी नहीं करना होता, जस्ट यहाँ पे सबसे पहले तो इमेज पिकर का इंस्टेंस क्रिएट करना पड़ता है अपन को। ये देखो यहाँ पे इमेज पिकर का इंस्टेंस करना पड़ता है। सबसे पहले तो अपन को पैकेज को इंपोर्ट करना पड़ता है, तो अपन पैकेज को इंपोर्ट कर लेते हैं। तो पैकेज को मैं जाता हूँ प्रोजेक्ट के अंदर, स्क्रीन को मैं करता हूँ फुल साइज पे और इसको मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। इंपोर्ट करने के बाद में आपको क्या करना पड़ता है, इमेज पिकर का एक इंस्टेंस क्रिएट करना पड़ता है। तो मैं भी अपन यहाँ पे इंस्टेंस क्रिएट कर लेते हैं इसका। ये इंस्टेंस क्रिएट कर लिया मैंने, ठीक है। अब उनको क्या करना पड़ता है, जो ये पिकर है ना, इसकी हेल्प से अपन कहीं से भी अगर गैलरी से अपन को लेना है तो image source dot gallery camera, या आप वहाँ से अलग अलग सोर्स है कि आप किससे इमेज पिक करना चाहते हो। तो ये सारी चीज़ें मैंने एक Notepad File में अच्छे से मेंशन कर रखी है। अब वो कुछ नहीं करना है, इस Notepad File को ओपन करना है। Notepad File को ओपन करने के बाद में मैंने यहाँ पे सबसे पहले दो वेरिएबल क्रिएट कर रखे हैं, मैं आपको बताऊंगा, हर चीज़ एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले अपन इस Notepad File को फॉलो करते हैं। तो एक बार के लिए मैं क्या करता हूँ, वापस प्रोजेक्ट में आता हूँ और इस चीज़ को जो अपने इंस्टेंस क्रिएट किया था ना, इसको हटाते हैं एक बार। अब अपन क्या करते हैं, यहाँ पे फाइल, अगर ये देखो ये फाइल की आपको एरर आई तो क्या करना है आपको, फाइल वापस से टाइप करना है और मेक श्योर ये डाट दिख रहे हो आपको, auto import from dart H T M L, इससे नहीं करना, आपको नीचे वाला करना है। मेक श्योर देख रहे हो import from dart dot I colon I O, तो इससे ये वाली चीज़ इंपोर्ट करनी है, ये वाली। मेक श्योर आपके पास ये वाली चीज़ इंपोर्ट होनी चाहिए, ठीक है। ये इंपोर्ट हो गई। इसके बाद में कुछ एरर आ रही है वो अपन देख लेते हैं। यहाँ पर बॉडी के अंदर तो अपन सारा काम करेंगे अभी, तो वो एरर कोई वो नहीं है। सबसे पहले क्या होगा, जो अपनी इमेज आती है ना वो अपन को डिस्प्ले करवानी है। लाइक इमेज क्या यूजर ने क्या सिलेक्ट करी हाथों हाथ, तो वो अपन को डिस्प्ले करवाने के लिए अपन ने ये वेरिएबल बनाया। इसके अंदर वो चीज़ अपन जो भी इमेज आएगी वहाँ से अपन इसको गेट करेंगे, इस वेरिएबल के अंदर डालेंगे। और बेस 64 इमेज का मतलब जो अपन बैकएंड डेवलपर को जो इमेज देंगे वो बेस 64 में कन्वर्ट करके देंगे, जिससे कि वो अपने इजीली डेटाबेस में सेव करवा सके। इसलिए अपन ने दो वेरिएबल बनाए, एक तो अपने यूजर साइड दिखाने के लिए, एक बैकएंड डेवलपर को देने के लिए। इन दोनों वेरिएबल में अपन वैल्यू सेव करवाएंगे थोड़ी देर में। इसके बाद में अपन को क्या करना है, Notepad File में आना वापस, और यहाँ पे मैंने एक मेथड क्रिएट कर रखा है। देखो ये मेथड काफ़ी सिंपल मेथड, मैं आपको बताऊंगा क्या कर रखा है बेसिकली इसमें मैंने। वापस से आना है और जो वेरिएबल क्रिएट किया है उसके नीचे आपको इनको पेस्ट कर देना है। अब करना क्या है, इसके अंदर मैंने क्या कर रखा है, चूज़ इमेज। इस पर मैंने एक टाइप लिया। टाइप मतलब जिस मेथड को आप कॉल करवाओगे ना तो वहाँ से टाइप आएगा कि आपको गैलरी से इमेज पिक करनी है, कैमरे से पिक करनी है, ठीक है। तो वो टाइप अपन को बताएगा किससे पिक करनी है। और यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल लिया, लोकल वेरिएबल, जिसके अंदर इमेज, तो जो भी अपनी इमेज पिक होगी वो इसके अंदर अपन रखेंगे, फिर उसको कन्वर्ट करेंगे, उसको उसको चेक करेंगे कि वो इमेज आई कि नहीं आई। तो यहाँ पे देखो मैंने पहले सबसे पहले क्या किया, if condition के टाइप चेक किया कि कैमरे से करनी है उसको पिक या गैलरी से। तो अगर कैमरे से करनी है उसको तो कैमरा आएगा तो मैं ये वाला कोड एग्जीक्यूट होगा अपना, अदरवाइज वो गैलरी चूज़ की है उसने तो ये वाला कोड एग्जीक्यूट होगा। मैं बताऊंगा आपको सारी चीज़ें, आपको थोड़ी देर में सारी चीज़ें समझ में आएगी, ठीक है। अब देखो ये सेम कोड ऐसा लिखा हुआ है यहाँ पर, देखो ये वाला चीज़ अपन देख सकते हो यहाँ पर, ये वाली डॉक के अंदर भी यही चीज़ लिखी हुई है, ये देखो यहाँ पर। तो अपन ने ये जो ये वाला टाइप है ना इमेज सोर्स डॉट गैलरी, ये अपन वहाँ से डायनेमिक लेके आ रहे हैं, जिससे कि अपन को ये मेथड अलग अलग लिखा लिखना नहीं पड़े, अपन को एक ही मेथड से काम हो जाए अपना, ठीक है। और ये इमेज क्वालिटी मैंने इतनी कर रखी है, आप हंड्रेड भी इसको कर सकते हो, आप पे डिपेंड करता है। लाइक इमेज क्वालिटी है, आप इसको हटना चाहो यहाँ से तो आप इसको यहाँ से हटा सकते हो, ये ऑप्शनल आर्ग्यूमेंट है, आप इसको हटा सकते हो, ठीक है। तो इसके बाद में ये हो गया। अब देखो यहाँ पे बेस्ट 64 एनकोड, तो देखो मैंने सबसे पहले इमेज है ना यहाँ पे सिलेक्टेड इमेज, ये इमेज अपन क्या करेंगे, सिलेक्टेड इमेज के अंदर मैंने क्या किया यहाँ पर सबसे पहले ये दोनों चीज़ कर ली मैंने कि गैलरी से चूज़ करेगा, सॉरी कैमरे से चूज़ करेगा और गैलरी से चूज़ करेगा, और वो जो भी चूज़ करेगी वो चीज़ इसमें आ जाएगी इमेज वाले वेरिएबल के अंदर। बाद में मैंने क्या किया कि इमेज वाला जो वेरिएबल है वो नोट इक्वल्स टू वो नल तो नहीं है ना, नल नहीं है तो मेरे को क्या करना है, स्टेट को अपडेट करना है। और सिलेक्टेड इमेज जो कि अपन ने एक वेरिएबल बनाया था उसके अंदर मैंने क्या किया, फाइल इमेज डॉट पाथ, उस फाइल का वो वो इमेज बेसिकली रखी हुई कहाँ है अपने मोबाइल के अंदर, उसका पाथ गेट किया और सिलेक्टेड इमेज के अंदर डाल दिया, ठीक है। अब ये तो हो गया अपन को यूजर को दिखाना, हाथों हाथ दिखाना है अपन को स्क्रीन पे, वो अपन करने वाले हैं, यूआई अभी डिजाइन करने वाले हैं।
और बेस सिक्सटी फोर इमेज इसको आपको इंपोर्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे देखो यहाँ पे क्विक क्विक फिक्स पे जाना है और इसको कर लेना है इंपोर्ट, ठीक है। अब ये क्या करना है, ये बेसिकली अपन ने इसलिए किया है कि जो बैकएंड डेवलपर को चाहिए होती है वो बेस सिक्सटी फोर में चाहिए होती है, जिससे कि वो इजीली उस इमेज को कन्वर्ट कर लेता है अपनी इमेज को व्यू करने के मोड में, ठीक है। तो वो चीज़ें सारी ईजिली कर पाए, ये हो गया। तो ये मेथड आपको ऐसे के ऐसे डिफाइन कर देना है। अब यूआई का पार्ट है, तो यूआई का पार्ट तो काफ़ी सिंपल है मेरे अकॉर्डिंग। आपको क्या करना है, बॉडी के अंदर यहाँ से जो पैडिंग दे रखी है मैंने यहाँ से लेकर, काफ़ी सिंपल है, यहाँ तो उठाना है इसको, लाइक बॉडी के अंदर एक सेकंड, इसके फोल्ड को आपको कम्प्लीटली उठा लेना है यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है। और जो स्केप फोल्ड बनी हुई है अपनी यहाँ पर ये वाली, इसको इसके साथ रिप्लेस कर देना है। रिप्लेस किया मैंने, तो अब देखते हैं अपन सेव करवा के अपना क्या आउटपुट आता है एमुलेटर के अंदर। तो एक बार मेरे मोबाइल को मैं ऑन करता हूँ, ठीक है। तो इसको मैं सेव करता हूँ और सेव करने के बाद में ओके, तो लाइक स्क्रीन लॉक हो गई थी, इस वजह से क्या हुआ था कि ये एग्जीक्यूट एग्जिट हो गया एमुलेटर से, लाइक डिस्कनेक्ट हो गया मेरा मोबाइल। तो अपन इसको वापस से रन करवाते हैं प्रोजेक्ट को। और मेक श्योर आपको एक चीज़ और भी करनी है, जब आप पैकेज को, इस पैकेज को ऐड करवा लो ना पब डॉट ई फाइल के अंदर, तो आपको कम्प्लीटली अपने प्रोजेक्ट को स्टॉप करके वापस से इसको रन करना है। तो ये भी कई कई बार ये एरर आ जाती है, तो इसको आपको कैंसिल करके इसके अंदर आना है, व्यूज़ के अंदर रन के अंदर आना है, ठीक है। और यहाँ पे इसको सिलेक्ट करना होता है डार्ट एंड फ्लटर, और किस पे ये मेरी डिवाइस, इस पे आपको रन करवाना है। तो एक बार ये रन हो जाए तो मैं आपको जस्ट रन होने के बाद ही बताता हूँ। तो अभी राइट हैंड साइड पे देख सकते हो अपना प्रोजेक्ट वापस से रन हो चुका है। अब आप बोल रहे होंगे कि ये इमेज कहाँ से आई, तो मैं आपको बता देता हूँ एक चीज़। बेसिकली अपने कर क्या रखा है यहाँ पर, ये देखो इस जगह पे जो अपने डिज़ाइन बनाई है कुछ भी नहीं है। यहाँ पे सिंपली आपको नीचे दिखाऊँ अगर मैं, तो देखो यहाँ पे दो इवलेटेड बटन बना रखे हैं। मैं सबसे पहले एक्सप्लेन करता हूँ आपको। और यहाँ पे मैंने टेक्स्ट देखा है image from camera, image from gallery. तो यहाँ पे मैंने क्या कर रखा है, यहाँ पे जब उस मेथड को कॉल करवाया ना मैंने चूज इमेज, तो यहाँ पे मैंने टाइप डिफाइन कर रखा है इमेज कैमरे से चाहिए मेरे को और गैलरी से चाहिए। तो जब भी ये मेथड कॉल होगा तो यहाँ पे सबसे पहले टाइप जाएगा, देखो यहाँ पर ये टाइप आएगा, टाइप अगर चेक करवाएंगे कैमरे से किया तो ये कैमरे से सिलेक्ट करेगा, अदरवाइज गैलरी से सिलेक्ट कर लेगा, ठीक है। अब क्या करते हैं, इतना करने के बाद में अपन नीचे आते हैं यूआई में मैंने कर क्या रखा है बेसिकली। देखो यूआई में यहाँ पे क्लिप सर्कल अवतार की हेल्प से मैंने ये राउंडेड हो या मतलब इमेज राउंडेड दिखे अपन को सर्कल के अंदर, तो इसके लिए मैंने कर रखा है। यहाँ बेसिकली मैंने को यहाँ पे ये चीज़ समझने वाली है, क्लिप ओवल के अंदर मैंने क्या कर रखा है, मैंने सबसे पहले यहाँ पे चेक करवाया कि selected image not equals to null, अगर वो यूजर ने इमेज अभी तक सेलेक्ट करी है कि नहीं करी, अगर वो नल नहीं है तो इमेज डॉट फाइल, बेसिकली जो अपन इमेज सेलेक्ट करते हैं वो फाइल फाइल फॉर्मेट में होती है, इसलिए मैंने क्या किया यहाँ पे इमेज डॉट फाइल से चूज़ किया वो सिलेक्टेड इमेज, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने स्टेट को अपडेट करवाया था ना सिलेक्टेड इमेज, तो यहाँ से ये निकाल के ले आएगा, ठीक है। तो यहाँ से अपना जो यूजर सेलेक्ट करेगा वो इमेज दिख जाएगी। अदरवाइज अगर वो ब्लैंक है, जो कि अपनी स्टार्टिंग में है, देखो यहाँ पर सिलेक्टेड इमेज में अभी कुछ भी नहीं है ना, तो मैंने क्या किया, अगर वो नल है, नोट नल हो तो ये अपन को दिख जाएगा। तो सेकंड क्या कंडीशन होगी, नल होगी वो। तो मैंने क्या किया, एक बाय डिफॉल्ट इमेज दिखाई है, आप कुछ भी दिखा सकते हो, लाइक चूज इमेज या कुछ भी आप दिखा सकते हो। मैंने इमेज नेटवर्क से ले रखी है, आप कोई भी इमेज डिस्प्ले कर सकते हो, लोकल में भी आप रख सकते हो। कोई अगर लोकल में पड़ी हो तो यहाँ पे लाइक पिक इमेज या कुछ भी इमेज दिखाना चाहते हो वो कर सकते हो। अब अपन क्या करते हैं, एक बार ट्राई करते हैं इमेज पिक करने का, ठीक है। तो सबसे पहले अपन ट्राई करते हैं, लाइक लास्ट टाइम भी जो इश्यू आया था वो ये था कि यूज़र क्या कर रहा था, जब भी गैलरी से इमेज सेलेक्ट करता था उसकी ऐप क्या होती थी, क्रैश हो जाती थी या बंद हो जाती थी, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं, सबसे पहले इमेज फ्रॉम गैलरी से ट्राई करते हैं। तो मैं करता हूँ यहाँ पे क्लिक, ठीक है, ओके। अब क्यों अपनी कोई भी इमेज क्रैश नहीं हुई है, सारी चीज़ सही से वर्क कर रही है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ से या ये वाली इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ। देखो मतलब गैलरी से इमेज सेलेक्ट हो रही है, आप ये चीज़ भी कर सकते हो और ये चीज़ भी कर सकते हो। लाइक देखो तो अपनी इमेज फ्रॉम गैलरी वर्क कर रही है इस वाली में परफेक्टली। और ये जो आप देख रहे हो रियल डिवाइस पे टेस्ट कर रहा हूँ, और आप भी रियल डिवाइस पे टेस्ट करना सारी चीज़, इससे आपको सारी चीज़ें सही से समझ में आएगी, ठीक है। तो अगर एक इमेज और सेलेक्ट कर लेते हैं अपन, मान के चलो ये वाली कर ली मैंने, तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो। अब अपन नेक्स्ट क्या करने वाले हैं, कैमरे से करने वाले हैं, तो कैमरे से भी करके देख लेते हैं। नाइस, कैमरा ओपन हो गया। और अभी क्या मैंने इसको कैमरे को यहाँ से क्लिक करता हूँ, इमेज कोई भी मेरी क्लिक करी इमेज, ओके। तो थोड़ा सा ये मैग्नीफाइज करके ओके। तो अब देखना, ये तो मैंने बाय बाय डिफॉल्ट एक कलर यहाँ पे आप देख लेना यूआई के अंदर दे रखा है यहाँ पे, इसलिए वो दिखाई दे रहा है। अपनी इमेज कैमरे सेलेक्ट होके जस्ट आ गई, ये देखो, तो कैमरे सेलेक्ट हो गई, इट मीन्स अपनी सारी चीज़ें सही से वर्क कर रही है। तो आई होप सारी चीज़ें सही से आपकी वर्क करेगी। और जो बग थी वो मैंने फिक्स करी है। और ये सारा सोर्स कोड जो मैंने दे रखा है इस प्रोजेक्ट का आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, प्रोजेक्ट का भी, और जो मैंने हेल्प के लिए आपको जो फाइल दे रखी है ना, नोटेड फाइल, ये दोनों चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और हाँ, वीडियो को एंड करने से पहले मैं आपको बताऊं कि जो आईओएस का सेटअप है उसके लिए मैंने आपको यहाँ पर जो नोटेड फाइल है उसके एंड में दे रखा है सारी चीज़ें, यहाँ पे आप ये चीज़ पढ़ लेना। इन्फो डॉट पी के अंदर आपको ये चीज़ें ऐड करवानी होती है, ठीक है। और मैंने जो लास्ट वीडियो बनाया था इमेज स्पीकर पे, उसके अंदर मैंने सारी चीज़ें अच्छे से एक्सप्लेन कर रखी है, तो वो एक बार वो वीडियो भी आप देख लेना, जिससे आपको काफ़ी चीज़ें समझ में आएगी चीज़ें वर्क कैसे कर रही है, ठीक है। और इसके अंदर अपन ने क्या देखा है कि जैसे गैलरी से जब भी इमेज पिक कर रहे थे अपन लास्ट वीडियो में, तो अपनी ऐप क्रैश हो रही थी, उनको सारी चीज़ों को रिजोल्व करी, उनको सोल्व करी, ठीक है।